नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज हम आपके साथ जुड़े हैं एक बहुत ही खूबसूरत सा प्रयोग लेके। ये आपके जीवन की हर बंदिश को हटाएगा, हर बंद ताले को खोलेगा। बहुत ही सिंपल प्रयोग है, किसी भी शनिवार के दिन आप प्रयोग कर सकते हैं। देखिए, आज हम दो तरह के प्रयोग बताएंगे, एक तो काली मिर्च के और दूसरा कील का प्रयोग। लोहे की कील कैसे आपके जीवन की दिशा ही बदल देगा, आज बहुत सारी जानकारी के साथ हम आपके साथ जुड़े हैं। देखिए, जो काली मिर्च है ना, वो भी शनिदेव के से संबंध रखता है और सीधे तौर से शनिदेव उन्हें पसंद भी करते हैं, ये मान के चलिए। तो इसीलिए आपने देखा होगा, जब भी व्यक्ति किसी तरह का बुरी नज़र दोष से पीड़ित होता है तो काली मिर्च दांतों में चबाने के लिए दिया जाता है और उसके बाद कहा जाता है कि आप थूक दो। तो ये काली मिर्च बहुत काम की चीज़ है। लोहे की कील, लोहा जो सीधे तौर से शनिदेव से संबंध रखता है और जब कील हो जाए तो फिर इसके मायने बदल जाते हैं। वैसे शनिवार के दिन जब आप पीपल के बीच में जल अर्पित कीजिएगा तो एक लोटा जल ले लीजिएगा और ये काम जरूर किया कीजिए। जल में एक चुटकी काला तिल, थोड़ी सी मीठी वस्तु ले लें, गुड़ है, मिश्री है, बतासे हैं, जो भी आपके पास है, और इसमें दो चार बूंद अगर दूध मिल जाए तो सोने पे सुहागा, उसको भी डाल लें, और सफ़ेद पुष्प है तो आप ले लें इस लोटे में ही और ले जाकर प्रेम से पीपल के पेड़ में अर्पित कर दें। जीवन में कभी कोई परेशानी आपको परेशान कर ही नहीं सकता, क्योंकि शनिवार के दिन पीपल के पेड़ पे माँ लक्ष्मी का निवास होता है और आपका भाग्य भी साथ देने लगता है। वैसे शनिवार के दिन कुछ करें या ना करें, एक लोटा जल पीपल के वृक्ष में जरूर अर्पित किया करें। शनिदेव के कृपा के पात्र हो जाएंगे आप, उनके गुड बुक्स में आ जाएंगे। कई बार क्या होता है, आप बहुत ज़रूरी काम से घर से बाहर निकल रहे हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि किसी भी तरह का निगेटिव एनर्जी आपको परेशान ना करे, आपका वो ज़रूरी काम बन जाए, कहीं कोई बाधाएं ना आए। तब ऐसे में क्या करेंगे, तब घर से निकलने के पहले अपने घर के मुख्य दरवाजे पर दो चार दाने काली मिर्च के रख दें, उस पर पैर रखकर आगे बढ़ जाइए, पीछे मुड़कर मत देखिए और ना ही वापस आइए, वरना इस टोटके का आपको फल नहीं मिलेगा। इससे क्या होता है ना, नकारात्मक चीज़ें भी दूर होती हैं, शनिदेव का शुभ प्रभाव आप पे रहता है, हर कार्यों में सफलता मिलती है। जो काट हो करना है बुरे प्रभावों का, वो काली मिर्च अपने ऊपर सोख कर कर देता है। तो काली मिर्च के छोटे-छोटे प्रयोग आपके भाग्य को बदल सकता है। कई बार क्या होता है, आपके जीवन में बहुत सारी परेशानियां एक साथ आ जाती है, घर में नकारात्मक ऊर्जाएं, अब स्वास्थ्य पर भी इसका प्रभाव पड़ता है, धन पे भी पड़ता है, झगड़े लड़ाइयाँ होने लगती हैं। तो तमाम तरह की परेशानियां जब घिर जाए तब शनिवार के दिन ही विशेष प्रयोग करना चाहिए ताकि आपके जीवन में खुशियां आ जाए। काली मिर्च एक ऐसी वस्तु है जिसका प्रयोग बहुत सिंपल है। वैसे एक बात याद रखिएगा, अगर काली मिर्च का एक छोटा सा प्रयोग आप अपने घर में नियमित रूप से करें, कम से कम हर शनिवार के दिन करें तो घर, आपके घर और आपके घर में रहने वाले लोगों पर किसी की बुरी दृष्टि नहीं पड़ेगी। क्या करेंगे? घर में शाम के समय एक दीपक जलाइए, सरसों के तेल का जलाइएगा और इसमें दो दाने काली मिर्च के डाल दें। वैसे आप एक नियम बना लें, शाम के समय जब भी दियाबाती करते हैं तो दीपक में काली मिर्च या लौंग जो भी आपको संभव हो वही डालकर दिया जलाएं, पूरे घर में दिखाएं। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश नहीं होता, धीरे धीरे सब कुछ आपके जीवन में बेहतर होने लगता है। बहुत सिंपल उपाय है, लेकिन इसके बेनिफिट आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। अब चूंकि शनिदेव की चर्चा ही चली है तो चलिए एक छोटा सा प्रयोग जान लेते हैं। कई बार क्या होता है ना, आप चूंकि शनि का ही एक वस्तु के रूप में जाना जाता है काली मिर्च, तो शनिदेव के परेशानियों से, पीड़ाओं से मुक्ति पाने के लिए भी इसका प्रयोग होता है। लेकिन उसके पहले एक और बात जान लें, बहुत सारे दर्शकों का सवाल है नौकरी प्राप्ति आसानी से हो जाए, इसके लिए क्या करें? इसके लिए आप एक छोटा सा प्रयोग करें। एक तो शनिवार के दिन काला चना यानी ब्राउन वाला चना जो होता है उसको आप शुक्रवार को ही पानी में भिगो कर रख लें और शनिवार के दिन थोड़ा सा सरसों का तेल कढ़ाई में डालकर इस चने को अच्छे से आप चला लें। उसमें आपको कुछ नहीं डालना है, मसाले वगैरह कुछ नहीं डालना है, बस ऐसे ही तेल में एक दो बार आप पका लें चने को, ब्राउन चने को, इसको हम काला चना भी कहते हैं। और इसके बाद किसी भी पशु को खिला दें, थोड़ा सही करना है आपको, किसी भी पशु को खिला दें, आपको जो भी पशु मिल जाए। नौकरी प्राप्ति में जो समस्या है, जो बाधाएं, वो समाप्त हो जाती है। ये प्रयोग आप खुद नहीं करवाते हैं तो आपके घर के आपकी माँ, आपकी बहन भी कर सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम बात कर रहे थे शनिदेव का सबसे प्रिय वस्तु काली मिर्च की। तो शनिदेव अगर आपको लगे साढ़े साती ढैया में बहुत परेशानी है, हो सकता है आपकी कुंडली में शनि के कारण पीड़ाएं हों, परेशानियां हों। अब शनिदेव जब पीड़ा देते हैं तो नौकरी व्यवसाय चलता नहीं, पारिवारिक जीवन अस्त व्यस्त हो जाते हैं, तबाह हो जाते हैं। ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग करें, एक काला रंग का छोटा सा कपड़ा ले लें, रुमाल इतना बड़ा ले लें। अब इस कपड़े में थोड़ा सा काली मिर्च और कुछ कॉइन, एक रुपया, इक्यावन रुपया, ग्यारह रुपया, इक्कीस रुपया, पाँच रुपया, जो इच्छा हो वही रख दें। और इसके बाद इसको बांध कर आप अपने सर से तीन बार उल्टा वार लें और किसी को भी आप इसको दे सकते हैं, नहीं तो किसी पीपल के नीचे रख दें या किसी मंदिर के पास जाकर रखाएं। रोग शोक ऋण कर्जे मुक्ति मिल जाती है सभी चीज़ों से। कभी-कभी अगर आप काली मिर्च के दाने, दो चार दाने आप चाहें तो मिश्री के साथ भी चबा सकते हैं। ऐसा करना आपका स्वास्थ्य भी अच्छा करेगा और आपका आपके ऊपर नकारात्मक चीज़ों का असर भी नहीं होगा। बहुत सिंपल है।
धन प्राप्ति के लिए छोटा सा प्रयोग किया जाता है। क्या करेंगे? किसी भी शनिवार के दिन जीवन में धन नहीं आ पा रहा हो, आप बहुत परेशान हैं कि कहीं से भी पैसे आ जाएं तो थोड़ा सा यहाँ पर राहत मिले। क्या करेंगे? पांच दाने काली मिर्च के ले लें। अब आप अपने ऊपर से सात बार उल्टा उतार लें। इसके बाद कहीं भी किसी भी चौराहे पर खड़े हो जाएं। चौराहा शाम के समय कीजिएगा, अगर नहीं है कहीं भी शांत स्थान पे जहां लोग आपको टोके नहीं, खड़े हो जाएं, घर में नहीं, घर से बाहर। इसके बाद चारों दिशाओं में एक एक काली मिर्च फेंक दें। पांचवा दाना ऊपर की ओर फेंकें और बिना मुड़े पीछे बिना देखे वापस चले आएं। आपका तमाम रुका हुआ फंसा हुआ धन आएगा, अटका हुआ धन आएगा और धन की जो परेशानी है वो भी समाप्त हो जाएगी। वैसे तो अमावस्या की रात काली मिर्च के दाने का विशेष प्रयोग किया जाता है ताकि आपके अपने घर में जो शत्रु विरोधी हैं, जो एक्टिव हैं, आपको परेशान करना चाहता है, उनसे आपको मुक्ति मिल जाए। क्या करेंगे? देखिए, आप वैसे अमावस्या आने, अमावस्या किसी भी दिन हो उस दिन ये उपाय कीजिए या फिर किसी भी शनिवार के दिन ये उपाय कीजिए। आप रात के समय सोने के पहले कभी भी, शाम के से लेकर रात तक में सोने के पहले तक कभी भी काम करें। आप काली मिर्च के दो दाने ले लें। ओम क्लिंग ओम क्लिंग इस मंत्र का जप करते हुए अपने घर के सभी सदस्यों के सर से उल्टा तीन बार वार कर घर से दक्षिण दिशा में बाहर फेंक दें। शत्रु विरोधी कभी परेशान नहीं करेंगे। तो चलिए अब जानते हैं कील का टोटका। देखिए, सबसे पहली बात तो आपको पीपल का ही पेड़ पे करना है ये प्रयोग। अगर आपको लगे कि शत्रु विरोधी बहुत ज़्यादा परेशान करे या फिर आपका कोई मन्नत है, मन्नत यानी कोई भी, जैसे आपकी नौकरी लग जाए, आपका व्यापार अच्छे से चले, आपका घर बन जाए, बहुत तरह के मन-, मन्नत होते हैं जीवन में। तो आप चाहते हैं आपके घर में शुभ मांगलिक कार्य हों, बहुत तरह के मन्नत होते हैं। तो अपनी मनोकामना कहते हुए एक लोहे की कील लेकर, नया कील लीजिएगा, पुराना मत लीजिएगा, पीपल के पेड़ के नीचे चले जाइए। अब पीपल के पेड़ के जड़ में नहीं ठोकना है इसको, बल्कि जो मिट्टी होती है ना, जड़ देखिएगा उभरा हुआ बहुत सारा होता है, बीच बीच में मिट्टी होती है, मिट्टी में किसी भी भारी वस्तु के सहारे इस कील को अपनी मन्नत कहते हुए गाड़ दीजिए, ठोक कर अच्छे से दबा दीजिए। इसके बाद बिना पीछे मुड़े घर आ जाए। जब आपकी मन्नत पूरी हो जाए, जब आपके जीवन की परेशानी दूर हो जाए, तो दोबारा से पीपल के पेड़ के पास जाइए और वो कील उखाड़ लें और उखाड़ कर इसको आप ले जाकर किसी पवित्र नदी वगैरह के कहीं पर साइड में जाके अंदर में डाल दीजिएगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।